नमस्कार, आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे श्रोडिंगर मॉडल के ऊपर। क्योंकि क्लास 11th का स्टूडेंट जब पहली बार इसके संपर्क में आता है तो उसको कुछ समझ में नहीं आता कि यहाँ पर हो क्या रहा है। अजीबोगरीब रिलेशन आने शुरू हो जाते हैं, उसका मीनिंग उसको समझ में आना बंद हो जाता है। तो कोशिश करेंगे कि श्रोडिंगर वेव इक्वेशन या श्रोडिंगर मॉडल को सरल रूप से पढ़ने का प्रयास करेंगे। बोहर के मॉडल के बाद कुछ डेवलपमेंट हुए हैं। ये तीन लोग हैं, एक हाइजेनबर्ग है, एक डी ब्रोगली और श्रोडिंगर। आप इनके नोबेल प्राइज मिलने की ईयर्स को देखें तो सबसे पहले डी ब्रोगली को नोबेल प्राइज अवार्ड होता है 1929 में, 32 में हाइजेनबर्ग को और उसके बाद 33 में श्रोडिंगर को। जो बोहर है, बोहर ने इलेक्ट्रॉन का वेव नेचर नहीं माना था। बोहर के हिसाब से तो इलेक्ट्रॉन ऐसे गोल गोल घूम रहा है, कोई वेव नहीं बना रहा। बोहर से पूछो यार इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से कितनी डिस्टेंस पर है, वो एकदम तैयार है। डिस्टेंस मैं बता देता हूं, R equal to point five two nine N square upon Z, इतने आस्ट्रॉम है। एन रखो, जेड रखो, पता चल जाएगा कितनी डिस्टेंस पर है। इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी पूछो, उसे ही बताने को तैयार है अगला भाई। क्या फॉर्मूला है जी, two point one double eight into ten to the power eight Z upon N. यहाँ पे वैल्यूज डालेंगे, आंसर आ जाएगा। तब तक इस विषय में कोई चर्चा ही नहीं हो पाई थी कि ड्यूअल नेचर ऑफ पार्टिकल भी होता है, मतलब जब कोई पार्टिकल चलता है तो अपने साथ वेव जोड़ लेता है। ये डिस्कवरी करने वाले हैं डी ब्रोगली। इनका कहना यह था कि जब कोई पार्टिकल चलता है तो अपने साथ एक वेव एसोसिएट करता है और इलेक्ट्रॉन तो पक्का करेगा, और उसकी वेव को आप तभी ऑब्जर्व कर सकते हो जब उसका मास कम हो। मतलब मैं आपको दिखाना चाहूंगा, ये एक्सप्रेशन था lambda equal to H upon M V. आपको यहां पर न्यूमेरिकल नहीं करना है, आपको जस्ट बात समझनी की बात हो क्या रही है। ये डी ब्रोगली लैम्डा का फॉर्मूला है, एच अपॉन एम वी लिखा जाता है। एच की स्वयं की अगर आप वैल्यू देखें तो साक्षात स्वयं एच को अगर आप देखें तो काफी छोटा है, बाकी सब चीजें छोड़ दीजिए, आप सिर्फ इस पर ध्यान दीजिए। तो अगर आप देखेंगे तो इसकी ये जो चीज है बहुत ही ज्यादा खतरनाक वाली छोटी है, अत्यंत छोटी। अब अगर आपका कोई पार्टिकल, लॉ ये बोल रहा है कि कोई भी चीज चलेगी तो अपने साथ वेव जोड़ लेगी, और वेव उसको तभी देख पाएंगे उसकी वेव को जब उसका मास कम हो। मास कम क्यों कह रहे हैं आप, इलेक्ट्रॉन के केस में देखिए तो इलेक्ट्रॉन का मास nine point one ten to the power minus के थर्टी वन है। ये माइनस के थर्टी वन इसको काफी हद तक कैंसिल आउट कर देगा। आप सोचिए मोटा मोटा ten to the power minus three के आसपास आ जाएगा।
तो अगर मान लिया जाए फॉर एग्जांपल, अगर मान लिया जाए इलेक्ट्रॉन जो है वो अगर, अ, वन मीटर पर सेकंड की स्पीड से चल रहा है, अगर मैं ऐसा मान लूँ वन मीटर पर सेकंड की स्पीड से चल रहा है, इसको यहाँ से हटा देता हूँ तो ये मेरे पास आ गया यहाँ पर थ्री डिवाइडेड बाय इधर ही आ गया नाइन पॉइंट वन, वेलोसिटी रख लेता हूँ वन। आप बाकी सब चीज़ छोड़ दीजिए, सिर्फ इस चीज़ पर ध्यान दीजिए, ये वैल्यू कितनी आ रही है, टेन टू द पावर माइनस के थ्री, विच इज ऑब्जर्वेबल, जिसे आप ऑब्जर्व कर सकते हो। लेकिन अगर कोई दूसरी चीज़ चल रही हो, इलेक्ट्रॉन की जगह कोई भारी भरकम चीज़ चल रही हो, माना ये पेन चल रहा हो या कोई क्रिकेट बॉल हो, माना एक किलो की बॉल चल रही हो, तो अगर आप वहाँ पर रखेंगे तो मैंने यहाँ पर मास रख दिया वन के जी, अगर मैं वेलोसिटी की जगह पर, इस जगह पर अगर मैं वेलोसिटी की जगह पर वन मीटर पर सेकंड रखूं, बाकी सारी चीज़ें छोड़ दीजिए, सिर्फ टेन टू द पावर पे ध्यान दीजिए, कितनी वैल्यू आएगी टेन टू द पावर माइनस के थर्टी फोर, जो कि बहुत छोटी होगी। यही डी ब्रोगली कह भी रहा है कि जब भी कोई चीज़ चलती है अपने साथ वेव जोड़ लेती है, लेकिन उसकी वेव दिखाई तब देगी जब उसका मास नेग्लिजिबल। वो कारण साफ है, कारण ये है कि भाई साहब ये एच की जो पावर है खुद अपने आप में इतनी खत्म है कि इसको कैंसिल आउट करने के लिए नेग्लिजिबल मास की चीज़ ही चाहिए। अब बोहर के साथ क्या हुआ था कि बोहर ने तो पार्टिकल नेचर माना था, वेव नेचर तो माना ही नहीं था। लेकिन अब तो पता चला डी ब्रोगली ने कहा भाई साहब इलेक्ट्रॉन जब चलेगा तो वेव तो बनावेगा, और जब वेव बनाएगा तो वेव नेचर को तो कंसीडर किया ही नहीं गया था। किस में? जो आपने बोहर मॉडल पढ़ा था उसमें। इसके बाद दूसरे व्यक्ति आ गए, उनका नाम था हाइजेनबर्ग्स अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, उन्होंने दिया, हाइजेनबर्ग उनका नाम था। अब हाइजेनबर्ग साहब ने कहा कि भाई साहब इलेक्ट्रॉन की तो पोजीशन और मोमेंटम में से कोई एक ही चीज़ बता पाएंगे अब एक टाइम पे सही सही, दोनों चीज़ों का मेजरमेंट नहीं कर सकते आप। मैं डिटेल में हाइजेनबर्ग के यहाँ पर नहीं जाऊंगा क्योंकि मुझे श्रोडिंगर पर आना है। तो जब इलेक्ट्रॉन की पोजीशन और मोमेंटम एक साथ एक समय पर सही सही नहीं नाप सकते, इसका मतलब जो अभी तक हमने जो कुछ भी पढ़ा वो सब बेकार हो गया। श्रोडिंगर और हाइजेनबर्ग दोनों आपस में मिलते हैं, एक साथ रहते हैं, कुछ समय बिताते हैं और उसके बाद Quantum mechanical model एटम का देते हैं। ये Quantum mechanical model से क्या मतलब है, मैं पहले आपको यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करना चाहूँगा। एक क्लासिकल मैकेनिक्स है, क्लासिकल मैकेनिक्स में न्यूटन्स लॉ ऑफ motion लगते हैं। क्लासिकल मैकेनिक्स मैक्रोस्कोपिक चीज पर लगती है। मैक्रोस्कोपिक चीज मतलब मैक्रोस्कोपिक जिसे आप नेकेड आई से देख सको, ये पेन है, ये माइक है, माउस है, लैपटॉप है, ये सब चीज़ें मैक्रोस्कोपिक बड़ी जिन्हें आप खुली आंखों से देख पाओ। माइक्रोस्कोपिक वह जिनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप लगे, जो बहुत ही लाइट, बहुत ही छोटी हो, नेग्लिजिबल मास की हो।
नेग्लिजिबल मास वाली चीज में और मैक्रोस्कोपिक चीज में बहुत बड़ा अंतर है। जब ये चीज चलेगी तो इसके साथ जो वेव होगी उसको आप ऑब्जर्व नहीं कर पाओगे, यानी कि इसके अंदर वेव नेचर है ही नहीं। लेकिन जब इलेक्ट्रॉन चलेगा, कोई माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल चलेगा, तो उसके अंदर तो वेव नेचर भी आएगी। और जब किसी के अंदर चलते समय वेव नेचर आए तब न्यूटन्स लॉ ऑफ motion लगने बंद हो जाते हैं। मतलब जो फिजिक्स, नॉर्मल फिजिक्स जो आप क्लासिकल मैकेनिक्स पढ़ते हैं, उसके अंदर ये सब चीज़ें जो उसके रूल्स हैं वो अब लगने बंद हो जाते हैं। किस पर? ऐसे पार्टिकल पर जिस पार्टिकल के चलते समय वेव उत्पन्न होती हो। तो मैं आपको पहले क्लासिकल और क्वांटम मैकेनिक्स में डिफरेंस दिखाना चाहूंगा। ये मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स पे डील करती है, यानी कि बड़े पार्टिकल के ऊपर। इसके ऊपर आप न्यूटन्स लॉ ऑफ motion v बराबर u प्लस ए टी, अब इलेक्ट्रॉन पर थोड़ी लगाओगे, इलेक्ट्रॉन की इनिशियल वेलोसिटी इतनी थी, फाइनल इतनी थी, v बराबर u प्लस ए टी नहीं लगेगा, s बराबर u t plus half a t square वहां नहीं लगेगा। ये जो है ड्यूअल नेचर ऑफ पार्टिकल पर, उसकी जो ड्यूअल नेचर है उस पर डील ही नहीं करती। मतलब अगर पार्टिकल चलते समय अपने साथ वेव बना रहा हो उसके बारे में यहाँ पर कोई, कोई चर्चा नहीं होती। तो श्रोडिंगर और हाइजेनबर्ग ने मिलकर के कहा कि भाई साहब बोर भाई, ये जो आपने क्लासिकल मैकेनिक्स लगा दी एटम के ऊपर, ये तो अप्लाई नहीं हो सकती, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जब चलेगा तो अपने साथ वेव जोड़ लेगा और वेव नेचर के बारे में आप कुछ बात ही नहीं कर रहे हो। तो भैया आपका जो ये मॉडल है क्लासिकल मैकेनिक्स वाला, ये नहीं लगेगा। हम एक नया मॉडल पेश कर रहे हैं और नया मॉडल हमारा है क्वांटम मैकेनिक्स, हम आपको पेश कर रहे हैं। पहले हमारी क्वांटम मैकेनिक्स के बारे में बातें सुन लो। एक तो ये माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल के साथ डील करती है। माइक्रोस्कोपिक बोलते ही समझ जाएं डी ब्रोगली कॉन्सेप्ट आपको लगाना है। पार्टिकल के चलते समय उसके साथ वेव जरूर एसोसिएट हो जाएगी। दूसरा, न्यूटन्स लॉ ऑफ motion आप यहां नहीं लगा सकते हैं। ड्यूअल नेचर ऑफ पार्टिकल की हम यहां पर बात करेंगे। अब हो क्या रहा है देखो, मैं आपको पहले कुछ चीजें दिखाना चाहूंगा, क्योंकि जैसे ही मैं श्रोडिंगर इक्वेशन पर आऊंगा आपका फिर जी मचलाना शुरू हो जाएगा। तो पहले आप कुछ चीजें क्लियर कर लें ncert में क्या लिखा हुआ है। Quantum mechanics was developed independently 1926 by Heisenberg and Schrodinger, दोनों ने मिलकर डेवलप किया है इसको। However, we shall be discussing the quantum mechanics which is based on the ideas of wave motion. हालांकि हम जिस इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन जब ट्रेवल करेगा तो वह पार्टिकल नेचर, वेव नेचर दोनों दिखाएगा, लेकिन इस क्वांटम मैकेनिक्स में जिसे हम पढ़ने जा रहे हैं, हम इलेक्ट्रॉन के सिर्फ वेव motion की बात करेंगे, पार्टिकल नेचर की नहीं। और सुन लीजिए, एक्चुअली में यहाँ पर जो स्टडी है वो स्टडी के अंदर इतना ज़्यादा मैथमेटिक्स लगा हुआ है जिसे आप अभी इस आयु में, इस उम्र में पूर्णतः सीख नहीं सकते हैं। आप देखिए ncert क्या लिख रही है, पहले पढ़ लेते हैं। The fundamental equation of quantum mechanics was developed by Schrodinger.
And it won him the Nobel Prize in physics in 1933. Equation पेश करते हैं, इतनी ज़्यादा पसंद आती है लोगों को कि इनको नोबेल प्राइज मिल जाता है 1933 में। This equation which incorporates wave particle duality of matter as proposed by de Broglie is quite complex and knowledge of higher mathematics is needed to solve it. You will learn its solution for different systems in higher class. मतलब जो इक्वेशन अभी यहाँ पर आने वाली है उस इक्वेशन के सोल्यूशंस या उस पूरी इक्वेशन का जो कंप्लीट उसका सोल्यूशन है उसको कैसे सॉल्व किया जाता है वो आप हायर स्टडी में करेंगे, हायर क्लासेस में करेंगे। यहाँ पर आपको सिर्फ उस इक्वेशन, उसके सिंबल्स, उसका क्या-क्या उपयोग है उसको सीखना है। आपको लग रहा होगा सर कुछ समझ में आना बंद हो गया, यही तो सारी चीज़ें हैं, यही तो सारी चीज़ें पहले भी थी, ये तो हम अन्य जगह भी देखते थे, फिर वही स्थिति हो गई, यहाँ तक आते आते समझ में आना बंद हो गया। नहीं, आप बात समझिए, आप फेसबुक चलाते हैं, आप व्हाट्सएप चलाते हैं, आप इंस्टाग्राम भी चलाते हैं, आपको उसका इंटरफेस पे कहाँ पर रील अपलोड होगी, कहाँ पर फोटो अपलोड होगी, फोटो डिलीट कैसे करें, ये सारे फंक्शंस पता है ना। लेकिन उसके पीछे के प्रोग्राम से आपको क्या मतलब? आप उसका प्रोग्राम की स्टडी थोड़ी करते हैं, व्हाट्सएप के पीछे की प्रोग्रामिंग से थोड़ी मतलब होता है आपको, तो उसके एप्लीकेशन करने आने चाहिए। आपको तो इंस्टाग्राम पे जो जो पॉइंट, जो जो चीज़ें उसमें फैसिलिटीज़ प्रोवाइड है उनको यूज़ करना आना चाहिए। अब वो बनी कैसे, उसके पीछे की अगर आप मैथमेटिक्स पढ़ेंगे तो वो भी आपको समझ में नहीं आएगी। मतलब अगर आपको व्हाट्सएप चलाने के लिए अगर पीछे का अगर उसका मैथमेटिक्स समझ के व्हाट्सएप चलाना हो तो आप व्हाट्सएप चलाना बंद कर देंगे। तो क्या हमने व्हाट्सएप चलाना बंद कर दिया? क्या हमने इंस्टा चलाना बंद कर दिया? नहीं ना, हम सिर्फ उसका एप्लीकेशन करते हैं, उसके पीछे के मैथमेटिक्स से हमारा कोई सरोकार नहीं होता, क्योंकि वो हायर लेवल की चीज़ है। इन द सेम पैटर्न अभी हम यहाँ पर जो उसके पीछे का मैथमेटिक्स है उस पर नहीं जाएँगे, उस श्रोडिंगर इक्वेशन का जो एप्लीकेशन है उस पर जाएँगे। आइए मैं अब आपको दिखाता हूँ। श्रोडिंगर वेव इक्वेशन में देखो क्या होता है। आप अगर अपनी बात करें तो सुबह सुबह जब सो के उठते हैं, नहाते धोते हैं, नहाने धोने को एकदम तैयार हो जाते हैं, तो एकदम सुबह सुबह के वक्त आपकी एनर्जी अच्छी खासी होती है। नाश्ता करने के बाद तो और भी शानदार होती है, फिर थोड़ी सी कम होती है, दोपहर तक आके थोड़ी और कम होती है, शाम को आके थोड़ी और कम होती है, रात तक आते आते बिल्कुल कम हो जाती है, फिर आपको सोना पड़ता है। ये एक मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल की प्रॉपर्टी है, उसकी एनर्जी कम होती चली जाती है। लेकिन माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल की ये प्रॉपर्टी नहीं है। इलेक्ट्रॉन जब न्यूक्लियस के चारों तरफ है तो उसकी एनर्जी डाउन नहीं हो रही है, ये बात तो बोहर ने भी बोली थी। तो ऐसा सिस्टम जिसके अंदर टाइम के साथ सिस्टम की एनर्जी डाउन ना हो रही हो, उसके लिए for a system such as an atom molecule whose energy does not change with time, उसके लिए श्रोडिंगर ने एक इक्वेशन प्रोवाइड कराई जो ये है।
मैं फिर कहूंगा, इस इक्वेशन को देख के ना तो डरिए ना घबराइए। इस एच को बोलते हैं हैमिल्टोनियन ऑपरेटर। अभी आपको उसकी फीलिंग दिला दूंगा मैं। साई जो यहां पर है, साई यहां पर कहलाता है wave function. When we solve this equation number one, जब मैं इसको सॉल्व करूंगा, we get possible values of energy levels where electron can available. मतलब यह है कि जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो मुझे वो वो जगह मिलेंगी एटम के अंदर जहां पर इलेक्ट्रॉन रह सकता है। इलेक्ट्रॉन पूरे एटम में सब जगह तो है नहीं, वैसे भी आपने थोड़ा बहुत बोर मॉडल पढ़ा हुआ है, पहली शेल, दूसरी शेल, तीसरी शेल, पहली शेल की एनर्जी अलग, दूसरे शेल की एनर्जी अलग, तीसरे शेल की एनर्जी अलग। तो इलेक्ट्रॉन किन किन एनर्जी लेवल्स में रह सकता है, किन किन एनर्जी लेवल में रहना पसंद करता है, उसकी वैल्यूज इस इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद मिलेगी। आइए देखो, साई जो है, psi contains all information about electron. एक प्रकार से आपको अगर मैं बोलूं, दो बड़ी मजेदार चीजें हैं। देखो, एक है आधार नंबर। अब तो मोदी जी ने सबका आधार नंबर बनवा दिया है, आधार कार्ड सबके पास है। अब आधार कार्ड एक ऐसी चीज है जिसमें आपके बारे में सारी इंफॉर्मेशन है, ए टू जेड पता चल जाएगा आप कौन हैं, कहाँ रहते हैं, आपके पिता का नाम क्या है, आपकी माता का नाम क्या है, जन्म तिथि क्या है, कहाँ पैदा हुए थे, और पूरे आपके फिंगरप्रिंट्स, आंखें काली हैं, भूरी हैं, सफ़ेद हैं, सब आ जाएगा वहां पर जस्ट एक नंबर डालने से। ये जो आधार नंबर है ये तो है वेव फंक्शन साई। अब मैं इस आधार नंबर को कहाँ डालता हूँ? वेबसाइट पर। भारत सरकार ने वेबसाइट बना रखी है, उस वेबसाइट पे डालता हूँ तो आपकी सारी इंफॉर्मेशन आ जाती है। उस वेबसाइट को बोल रहा हूं मैं हैमिल्टोनियन ऑपरेटर। साई तो है वेव फंक्शन जिसमें आपकी सारी इंफॉर्मेशन छुपी हुई है, लेकिन मैं उसे देख कहाँ पाऊंगा? जब मैं उसे वेबसाइट यानी कि हैमिल्टोनियन ऑपरेटर उसके ऊपर लगाऊंगा तब मुझे आपकी सारी की सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो यहाँ पर जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये हैमिल्टोनियन ऑपरेटर, ये वो वेबसाइट है जहाँ पर आपको अपना वेव फंक्शन यानी कि आधार नंबर डालना है, जिससे आपके बारे में सारी की सारी इंफॉर्मेशन यानी कि जिससे इलेक्ट्रॉन के बारे में सारी की सारी इंफॉर्मेशन मुझे मिल सके। अब देखिए, मैंने यहाँ पर बिल्कुल वही चीज़ें लिख भी दी हैं ताकि आपको पढ़ने में आसानी रहे। Contains all information about electron, Aadhaar card number सब लिख दिया मैंने, लिख दिया वो वेबसाइट जिस पर आधार नंबर डालने से इलेक्ट्रॉन की सारी इंफॉर्मेशन मिलती है। तो जब Schrodinger इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो Schrodinger इक्वेशन सॉल्व करने के बाद आपको ये बताती है कि इलेक्ट्रॉन किन किन एनर्जी लेवल्स में रह सकता है, उसकी इंफॉर्मेशन देती है। यहां से निकल करके आते तीन क्वांटम नंबर्स जो कि आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखे होंगे। ये है शेल, एन शेल को बताता है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, एल जो कि एजीमुथल क्वांटम नंबर है सबशेल को बताता है, एम जो कि बताता है इलेक्ट्रॉन कौन से ऑर्बिटल में है। उदाहरण के तौर पर समझिए, जैसे लिख रखा है यहाँ पर psi zero zero zero, this is psi N L और एम। तो ये आपको बता रहा है यहाँ पर कि ये सेकंड शेल में है, एल बराबर जीरो का मतलब एस, दिस इज टू एस। इधर देखिए ये एन की वैल्यू है, ये एल की वैल्यू है। एल के बारे में आपको पता है, एल बराबर zero one two three S P D F आपको मालूम है। ये थ्री एस की बात हो रही है। आप इसको देखेंगे तो उससे पता चल रहा है ये थर्ड शेल है, एल इक्वल टू वन का मतलब पी है, तो ये थ्री पी है। अब थ्री पी में तो P X P Y P Z तीन होते हैं, तो आपको याद होगा जो एम की वैल्यूज होती थी वो minus one zero plus one, बीच वाले को क्या बोलते थे हम लोग, P Z square, this is three P Z square. इधर आ जाइए आप, इसको देखेंगे तो थ्री और इससे पता चल जाएगा D, this is three D, लेकिन ये बीच में एम की वैल्यू ज़ीरो है। अगर एम की वैल्यू ज़ीरो देखेंगे तो minus two minus one zero plus one plus two, इसको अपन डी जेड स्क्वायर बोलते थे, this is three D Z square, this is four S. अब देखो Schrodinger wave इक्वेशन मैं आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ हूँ। Schrodinger wave इक्वेशन को देख करके अपना मन घबराने की जरूरत नहीं है, जी मिचलाना इस प्रकार की चीज़ों से बचिए, कुछ नहीं करना। एक क्वेश्चन बन सकता है कि कोई आपसे पूछे Schrodinger इक्वेशन है क्या, आप साफ समझ लें ये ऐसा मैथमेटिक्स है जिसको हम अभी नहीं समझ सकते। बिल्कुल वैसी जैसे व्हाट्सअप चलाना तो हम जानते हैं, लेकिन व्हाट्सअप के पीछे की जो गणित है, उसके पीछे की जो प्रोग्रामिंग है, उसको हम अभी नहीं सीख सकते हैं। हम एडोब तो यूज़ करते हैं, लेकिन एडोब के पीछे की जो उस पर फोटोशॉप भी करते हैं, फोटोशॉप करना हमें आता है, फोटो बनानी आती है, कलर ग्रेडिंग आती है, लेकिन उसके पीछे की मैथमेटिक्स क्या है उसे जानने की आवश्यकता मुझे नहीं है। ये कुछ ऐसा ही मैथमेटिक्स है। सीधा सवाल कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में बन जाता है कि Schrodinger wave इक्वेशन पहचानिए, तो Schrodinger wave इक्वेशन तो जनाब ये रही, इसमें इसका इसी को सॉल्व करके एन एल और एम की वैल्यूज आई हैं। इसको हम लोग थोड़ा सा मॉडिफाई वर्जन भी इसका लिख सकते हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे kinetic energy equal to half M V square होती है, दोनों तरफ एम का मल्टीप्लाई कर दिया तो एम इंटू काइनेटिक एनर्जी बराबर दिस, एम इंटू वी को बोलते हैं मोमेंटम, और चूंकि यहाँ पर स्क्वायर है तो ये हो गया हाफ पी स्क्वायर, तो पी स्क्वायर बराबर आ गया two M into kinetic energy. अब देखिए मैं क्या करने जा रहा हूँ, मेरे पास है ये four pi square upon lambda square, ये हो गया फोर पाई स्क्वायर। चूंकि ड्यूअल नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन हम कंसीडर कर रहे हैं तो मुझे डी ब्रोगली कॉन्सेप्ट लगाना पड़ेगा, और डी ब्रोगली कॉन्सेप्ट के according lambda equal to H upon M V होता है। तो यहाँ हो जाएगा लैम्डा की जगह H square upon M V का स्क्वायर, जिसको कि मैं पी स्क्वायर बोल सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पर फोर पाई स्क्वायर और यहाँ पर इस एच स्क्वायर को तो ऐसे ही रहने दिया, और पी स्क्वायर हो गया मेरे पास टू एम काइनेटिक एनर्जी, तो ये हो गया टू एम और काइनेटिक एनर्जी। अब आप इसे देखेंगे तो ये हो गया हमारे पास, ये हो गया हमारे पास 8 pi square m. Kinetic energy को मैं टोटल एनर्जी में से पोटेंशियल एनर्जी घटा करके लिख सकता हूं, तो ऐसे आ सकता है। फिर से समझ लीजिए, काइनेटिक एनर्जी जो है टोटल एनर्जी में से पोटेंशियल एनर्जी घटा दीजिए, E is total, total energy और उसमें से पोटेंशियल एनर्जी घटा दीजिए, तो E माइनस वी इस फॉर्मेट में भी इसे लिख सकता हूं। तो मेरे पास 4 पाई स्क्वायर लैम्डा स्क्वायर की जगह पर मैं 8 pi square m E minus V upon H square लिख सकता हूं। यानी कि अगर मैं इसी इक्वेशन को लिखना चाहूं तो मैं इस इक्वेशन को देखिए ऐसे भी लिख सकता हूं, मैं आपको दिखाई देता हूं। ये इक्वेशन ऐसे भी लिखी जा सकती है, plus 4 pi square upon lambda square की वैल्यू मेरे पास आ चुकी है ये, तो ये हो गया 8 pi square m upon H square E minus V psi equal to 0। ये इक्वेशन को देख करके डरने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। ये क्वेश्चन मैंने आपको डराने के लिए लिखी भी नहीं है, ये मैंने सिर्फ कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखी है कि अगर आपसे कोई दो फॉर्म में Schrodinger wave इक्वेशन पूछे तो आपको लिखनी आनी चाहिए। इससे ज़्यादा इसका आपको कोई उपयोग नहीं करना है, ना इसको सॉल्व करना है, कुछ भी नहीं करना है इसके साथ। अब देखिए होता क्या है, मैं आपको दिखाऊं वेव फंक्शन के बारे में। इलेक्ट्रॉन को लोकेट करना है तो इलेक्ट्रॉन को लोकेट करने का तरीका तो एक तो यह कि ये बता दूं भाई, यहाँ पे बता दूं एक्स एक्सिस से इतनी डिस्टेंस पे है, वाई से इतनी डिस्टेंस पे और जेड से इतनी डिस्टेंस पर है। एक तो मैं ऐसे बता सकता हूं। एक होते हैं पोलर कोऑर्डिनेट्स जिसमें थोड़ी सी डिस्टेंस और थोड़े से एंगल यूज किए जाते हैं। जैसे मैं बताऊं कि इलेक्ट्रॉन जो है यहां से ये आर डिस्टेंस पर है, जिससे इसकी एक्स एक्सिस से जो इसका एंगल है वो फाई है, वाई एक्सिस से इसका एंगल यहाँ पर थीटा है। इनको बोलते हैं पोलर कोऑर्डिनेट्स। इसमें एक तो नॉर्मल कोऑर्डिनेट्स हैं जिनमें हम डिस्टेंस यूज करते हैं, एक्स से इतनी डिस्टेंस, वाई से इतनी डिस्टेंस, जेड से इतनी डिस्टेंस। एक होते हैं पोलर कोऑर्डिनेट्स जिसमें थोड़ा सा डिस्टेंस, एक पार्ट डिस्टेंस का, बाकी पार्ट एंगल से काम चलाते हैं। तो हमने बोला भैया आर डिस्टेंस पर है सेंटर से और एक्स एक्सिस से फाई एंगल, वाई एक्सिस से थीटा एंगल पर है। इनको बोलते हैं अपन लोग पोलर कोऑर्डिनेट्स। ध्यान रहे आर थीटा फाई। तो हमने क्या काम करा, on the basis of polar coordinates psi r theta phi, हमने इस वेव फंक्शन के दो टुकड़े कर लिए। दो टुकड़े कैसे, एक पार्ट तो आर आर जिसमें ये वाला यूज करूंगा कितनी डिस्टेंस पर है, और दूसरा थीटा फाई कितने एंगल पर है। मतलब इसको बोलते हैं रेडियल पार्ट, इसको एंगुलर पार्ट। रेडियल पार्ट ये बताता है कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से कितने डिस्टेंस पर है, और एंगुलर पार्ट ये बताता है कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से कितने एंगल पर मिलेगा, कितने डिग्री पर मिलने के उसके चांसेस है।
तो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से कितने डिस्टेंस पर मिलेगा वो तो रेडियल पार्ट बताएगा, इस वाले पार्ट को निकाल लिया मैंने और इससे मिला करके एक वेव फंक्शन बनाया, एंगुलर पार्ट है। ये डिपेंड करता है एन और एल पर और ये डिपेंड करता है एल और एम पर। मैं फिर कहूँगा इन वेव फंक्शंस के ऊपर अंदर इनकी डेप्थ में जाने की आवश्यकता नहीं है, हमें उनके पीछे की प्रोग्रामिंग नहीं सीखनी है, हमें सिर्फ उन वेव फंक्शन को यूज़ करना आना चाहिए कि मैं अपने काम की चीज़ इसमें से कैसे निकालूंगा, उस पर जाना है। आगे चलते हैं, देखिए अब हुआ क्या, देखो न्यूक्लियस के चारों तरफ का वो रीजन जहां पर इलेक्ट्रॉन के मिलने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है उसे बोलते हैं हम लोग orbital. Probability of finding electron is maximum, जहां पर सर्वाधिक संभावना हो उसे बोलते हैं हम ऑर्बिटल। ठीक है, जैसे अगर आपका दोस्त शराबी है, बहुत अधिक शराब पीता है, तो उसके मिलने की प्रोबेबिलिटी में पूछूं बेटा वो दस बज गए कहाँ मिलेगा, कहाँ मिलेगा सर, ठेके पे मिलेगा और कहाँ मिलेगा, शराब का ठेका है यहाँ से, कितने परसेंट चांसेस सर, नाइन्टी परसेंट मान के चलो वहीं मिलेगा, अगर कहीं नहीं मिल रहा तो वहीं बैठ के बाहर शराब पी रहा होगा। ये उसकी probability of finding of your friend है, आपको पक्का पता है ठेके के आसपास ही मिलेगा। तो इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी जिस जगह पर सर्वाधिक है उस जगह का नाम रखा हुआ है आपने ऑर्बिटल। लिख रखा है यहां पर, the region around the nucleus where probability of finding electron is maximum, more than ninety percent होना चाहिए, उसे हम बोलते हैं ऑर्बिटल। जो हम साई बना रहे हैं, जो हम साई बार बार लिख रहे हैं, साई स्वयं साक्षात में ऑर्बिटल है, जो कि साई एक ऐसा फंक्शन है जो आपको इलेक्ट्रॉन के बारे में समस्त सूचना देता है। साई ही एटॉमिक ऑर्बिटल है, ncert लिखती है इस बात को। साई वेव फंक्शन स्वयं में अपने आप में ऑर्बिटल है, मतलब ऑर्बिटल एक वेव फंक्शन है, एक ऐसा मैथमेटिकल इक्वेशन है जो इलेक्ट्रॉन की सभी जानकारी हमें देगा। मैंने साई करके कुछ एक्सप्रेशन लिखा, एक मैथमेटिकल रिलेशन लिखा, उस मैथमेटिकल रिलेशन में वैल्यूज डालने के बाद आप बता देंगे कि इलेक्ट्रॉन के मिलने की संभावना इस जगह पर सर्वाधिक है। आगे आ जाइए, the region around the nucleus where probability of finding electron is zero is called node, nodal point, nodal surface और नोडल प्लेन। न्यूक्लियस के चारों तरफ का वो स्थान जहां पर इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी बिल्कुल शून्य हो उसे कहेंगे आप नोडल पॉइंट, नोडल सरफेस। ये सब शब्द इसके लिए इस्तेमाल करते हैं। अब एक बात समझिए, मैंने भी आपके सामने एक उदाहरण लिया कि आपका जो दोस्त है वो शराबी है, तो आपके दोस्त के मिलने के चांसेस सबसे ज़्यादा कहाँ होंगे? सर ठेके के आसपास मिलेगा। उदाहरण के तौर पर समझिए कि मान लिया जाए ये घर है आपका, ठीक है, ये आपका घर है और ये घर पर थोड़ी डिस्टेंस पर यहाँ पर एक ठेका है शराब का, इधर एक और शराब का ठेका है, ठीक है, बीच में यहाँ पर मंदिर है, बीच में यहाँ पर टेम्पल है, थोड़ा आगे जा करके यहाँ पर एक और धार्मिक स्थल है, है ना, एक और मंदिर यहाँ पर है ऐसे करके। अब मैं पूछूं बेटे आपके दोस्त के मिलने की प्रोबेबिलिटी सर्वाधिक कहाँ? अजी भाई साहब ठेके में मिलेगा। यार मैंने ढूंढा यार ठेके पे तो था नहीं। अरे आगे वाले ठेके पे देख लो। अरे मंदिर, अरे मंदिर तो वो जा ही नहीं सकता, मंदिर जाने के तो उसके चांसेस जीरो हैं। आप महेश की बात ही तो कर रहे हो ना, महेश की, वो तो उतने बड़े वाला शराबी है, वो मिले मंदिर में तो कल्पना भी नहीं कर सकता कि मैं मिलेगा। मंदिर में मेरे दोस्त महेश के मिलने की प्रोबेबिलिटी एकदम जीरो है, उसे बोलेंगे नोड। ये नोड है। आप अपने दोस्त को ढूंढते हुए आ रहे, पुलिस ढूंढती हुई आ रही, कोई अपराध कर दिया उसने, भाई ठेके पे ढूंढो वहाँ मिलेगा। मंदिर पे तो हो ही नहीं सकता भाई साहब, ठेके पे मिल सकता है। ये वो जगह है जहाँ पर उसके मिलने की संभावना है, इन जगहों पर उसके मिलने की प्रोबेबिलिटी है ही नहीं, मिलेगा ही नहीं वो। अभी अभी हमने क्या बात की आपसे, पीछे भी हमने क्या बात करी, श्रोडिंगर इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद वो एनर्जी की वैल्यूज निकल करके आती है जहां पर इलेक्ट्रॉन रह सकता है। इलेक्ट्रॉन हर प्रकार की एनर्जी में नहीं रह रहा, बोर भी तो उस बात को बोलता है। बोहर क्या बोल रहा है, बोहर बोल रहा है कि इलेक्ट्रॉन हर चारों तरफ क्या बने हुए, फिक्स्ड एनर्जी लेवल्स बने हुए हैं। इलेक्ट्रॉन या तो इस एनर्जी में रहेगा, या इस एनर्जी में रहेगा, या इस एनर्जी में रहेगा, या इस एनर्जी में रहेगा। वही बात हो रही है, इलेक्ट्रॉन के न्यूक्लियस के चारों तरफ का वो स्थान जहां पर इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी सर्वाधिक है उसको तो आप ऑर्बिटल बोल रहे हो, और जहां नहीं मिल सकता उस ब्लैंक स्पेस की जगह को आप नोड कह रहे हैं। आओ दिखाते हैं क्या हुआ। देखो पहले तो नोड की कैलकुलेशन सीख लीजिए कि नोड की कैलकुलेशन कैसे होती है, उसके बाद आगे चलते हैं। तो देखो दो प्रकार के नोड है, मैं आपको पहले नोड देख लीजिए बन कैसे रहे, फिर मैं आपको उस नोड की फीलिंग कराऊंगा कि कैसी उसकी फील है। एक है रेडियल नोड, एक एंगुलर नोड, एक टोटल नोड। रेडियल नोड का फॉर्मूला होता है n minus L minus one, ये रेडियल नोड का फॉर्मूला है। एंगुलर नोड का फॉर्मूला एल है, दोनों को जोड़ दोगे तो टोटल नोड आ जाएंगे, दोनों को जोड़ोगे तो एल से एल कैंसिल आउट हो जाएगा और ये आ जाएगा एन माइनस के वन। अब जरा इधर देखिए, वन एस पे निकालना चाहूँ तो वन एस के लिए एन की वैल्यू वन है, एल की वैल्यू जीरो। अगर मैं आपसे बोलूँ रेडियल नोड तो n minus L minus one करेंगे तो वन, इधर जीरो, इधर माइनस वन, तो रेडियल नोड कितने आ जाएंगे यहाँ पर जीरो। और अगर एंगुलर नोड निकालेंगे तो एंगुलर नोड आपको पता है किसके बराबर होता है, एल के बराबर। देख लेते हैं zero one two three S P D F, तो एल की वैल्यू एस के लिए तो जीरो होती है, तो यहाँ पर एंगुलर नोड कितने आएंगे जीरो, यानी कि वन एस में कोई भी ना तो रेडियल नोड है ना एंगुलर नोड है। फीलिंग्स मैं भी कराऊंगा, अभी आप पहले नोड को कैलकुलेट करना सीखिए। इधर देखिए एन बराबर टू एल बराबर जीरो, रेडियल नोड निकालेंगे तो n minus L minus one, तो एन कितना है हमारे पास टू, ये कितना है जीरो, ये कितना है माइनस के वन, तो एक आएगा। एंगुलर नोड निकालेंगे तो एंगुलर नोड निकालेंगे तो एंगुलर नोड तो एल के बराबर होता है, वो तो जीरो है, एंगुलर नोड कोई भी नहीं आएगा। यहां देखिए रेडियल नोड निकालिए L minus L one, N minus L minus one, तो एन माइनस एल माइनस के वन कितना आ गया यहाँ पर जीरो, कोई भी रेडियल नोड नहीं है। एंगुलर नोड की बात करेंगे, एंगुलर नोड को अगर आप देखेंगे तो वो होता है एल के बराबर जो कि एक है।
रेडियल नोड का मतलब और एंगुलर नोड का मतलब समझिए। नोड मतलब जहां इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेगा। अब रेडियल नोड का मतलब न्यूक्लियस से कितनी रेडियस पर, कितनी डिस्टेंस पर इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेगा, कितनी डिस्टेंस पर इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेगा, दिस इज रेडियल नोड। और एंगुलर नोड का मतलब न्यूक्लियस से कितने डिग्री पर इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेगा। अब आप सबको पता है कि एस की शेप होती है गोल, एस होता है गोल। अब आप इसमें न्यूक्लियस से किसी भी दिशा में चले जाएं, एक्स वाई जेड, यहां जाएं, यहां जाएं, यहां जाएं, यहां जाएं, यहां जाएं, यहां जाएं, हर दिशा में आपको इलेक्ट्रॉन मिलेगा ही मिलेगा। किसी भी एंगल पर चले जाएं, इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी जीरो आएगी नहीं। एस तो स्फेरिकल होता है ना, हर जगह इलेक्ट्रॉन मिलेगा, तो इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी यहां पर जीरो कभी आएगी ही नहीं। इसमें कभी भी एंगुलर नोड नहीं आएगा। किसकी बात कर रहा हूं मैं? मैं बात कर रहा हूं यहां पर एस ऑर्बिटल की। न्यूक्लियस से किसी भी एंगल पर चले जाए आपको इलेक्ट्रॉन मिलेगा ही मिलेगा, यानी कि एंगुलर नोड जीरो आएगा। किसकी बात चल रही है? ये बात चल रही है एस ऑर्बिटल की। लेकिन पी ऑर्बिटल में देखिए, ये रहा पी ऑर्बिटल। आप अगर इस एंगल पर जाएंगे तो इलेक्ट्रॉन मिलेगा, लेकिन अगर आप इस दिशा में जाएंगे तो इलेक्ट्रॉन मिलने की संभावना जीरो, इस दिशा में जीरो, इस दिशा में जीरो, इस दिशा, लेकिन यहां पर तो मिलेगा। यानी कि आपको इस जगह पर अगर मैं पूछूं एंगुलर नोड, तो एंगुलर नोड यहां पर एक आया है। आप अगर देखना चाहें तो देखो ना, ये मैंने पी जेड ऑर्बिटल बना रखा है, ये किस पे बन रखा है? ये, ये पी ऑर्बिटल बन रखा है जेड एक्सिस पे। तो जो ये एक्स वाई प्लेन होगा, अगर मैं इसको ऐसे करके कट करूंगा, अगर मैं इसको ऐसे कट के कर, कट करके कट करूंगा तो यहां पर तो इलेक्ट्रॉन्स मिलने की संभावना शून्य आएगी। एक नोडल प्लेन आएगा, एक ऐसा प्लेन जहां पर इलेक्ट्रॉन के मिलने की संभावना जीरो। ये तो हुआ पहला सीन। रेडियल नोड का मतलब होता है न्यूक्लियस से कितनी डिस्टेंस पर नोड मिल रहा है, कितनी डिस्टेंस पर, एंगल पर नहीं। एंगल पर बात होती तो फिर हम एंगुलर नोड बोलते हैं। न्यूक्लियस से कितनी डिस्टेंस पर नोड मिल रहा है, तो अगर आप देखेंगे तो वन एस में देखेंगे तो कोई नोड नहीं है। टू एस में अगर आप देखेंगे तो टू एस के अंदर अगर आप देखेंगे तो टू एस के अंदर आपको एक नोड दिखाई देगा। देखो, या तो इलेक्ट्रॉन इस जगह पर रहेंगे या फिर इलेक्ट्रॉन इस जगह पर रहेंगे। इन दोनों की ये पहली शेल है, दूसरी शेल है, बीच में इलेक्ट्रॉन के मिलने की संभावना जीरो, उसको अपन बोल रहे हैं नोड। आप थ्री एस को समझने की कोशिश करते हैं। देखो मैं आपको थ्री एस दिखाता हूं। अगर आप थ्री एस को देखेंगे तो एन बराबर तीन, एल बराबर यहां पर जीरो है। आप जब रेडियल नोड निकालेंगे तो रेडियल नोड्स आपके पास हो जाएंगे n minus L minus one. N कितना है तीन, जीरो माइनस के वन, कितने नोड आ रहे हैं यहाँ पर? दो। रेडियल नोड दो आ रहे हैं, मतलब आप अगर देखें तो न्यूक्लियस के पास या तो इलेक्ट्रॉन यहां मिलेगा, ये पहला शेल है जिसे बोहर शेल बोल रहा है, या फिर इलेक्ट्रॉन यहां मिलेगा, इलेक्ट्रॉन यहां मिलेगा, ये दूसरा शेल है, बीच में नोड है, या फिर इलेक्ट्रॉन यहां मिलेगा, ये तीसरा शेल है। ये जो बीच की जगह आप देख रहे हैं, ये जो बीच की जगह आप देख रहे हैं, ये नोड की जगह है, ये नोड है, ये पहला नोड है, ये दूसरा नोड है, टू नोड्स आ रहे हैं यहाँ पर। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप मेरी बात ठीक से समझ रहे होंगे कि दो प्रकार के नोड है, रेडियल नोड और एंगुलर नोड। कितनी डिस्टेंस पर इलेक्ट्रॉन के मिलने की संभावना शून्य है, ये रेडियल नोड है, ये, ये न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस है, ठीक है, ये न्यूक्लियस है। इसके बाद ये पहला शेल, उसके बाद ये दूसरा शेल, पूरा गोल अज्यूम करिए, ये न्यूक्लियस है, ये पहला शेल, ये दूसरा शेल, पहले और दूसरे शेल के बीच की जो जगह है इसको नोड बोल रहा हूं, ये तीसरा शेल, दूसरे और तीसरे के बीच की जो जगह है इसको नोड बोल रहा हूं। This is called radial node. अब आगे चलते हैं, देखिए तो थोड़ा सा वेव फंक्शन में और आगे चलते हैं। यहां पर हल्का सा कॉम्प्लिकेशन है, लेकिन कुछ ग्राफ हमें पढ़ने हैं जो कि बहुत जरूरी है। ये तो अपना साई आर थीटा फाई, इसको हमने जो वेव फंक्शन था दो पार्ट में तोड़ रखा था, रेडियल पार्ट और एंगुलर पार्ट। इसको बोलते हैं radial part of wave function. इसको जब हम स्क्वायर कर देते हैं तो ये radial probability density for unit volume कहलाता है। इस वाले सेक्शन को जो मैं भी आपके सामने लिख रहा हूं और इससे अगले वाले सेक्शन को आपको कठोरतापूर्वक याद करना है। आपको ध्यान रखना है कि इंस्टाग्राम पर कहाँ क्लिक करने से रील अपलोड होती है। आपको ध्यान रखना है कि फिल्टर्स कैसे लगाए जाते हैं। आपको ध्यान रखना है कि रील कैसे काटी जाती है। आपको ध्यान रखना है कि अगर पोस्ट हो जाए तो उसको डिलीट कैसे करते हैं। वो ध्यान ही रख रहे होते हैं आप। एग्जैक्टली आपको ये सब चीजें जो अगले दो पेजेस में आपके सामने करने वाला हूं, ये दोनों आपको कठोरतापूर्वक याद करने हैं। पूरा मन लगा के इसको याद कीजिए। इसके बाद ये खत्म हो जाएगा। इसके बाद का जो सेक्शन है वो jeeadvanced के लिए है, नीट और स्कूल लेवल के लिए तो इतना ही पर्याप्त है। आर जो है वो radial part of wave function है। जब इसका स्क्वायर कर देते हैं तो ये कहलाता है, इसका नाम है radial probability density for unit volume. Radial probability density for unit volume इसको बोलते हैं radial probability density for unit volume. जब मैं इसको फोर पाई आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई करता हूं तो ये कहलाता है रेडियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन। अब ये रेडियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन है क्या और ये क्या बताता है और ये कैसे आता है? रेडियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन आपको ये बताता है कि किसी खास रीजन में इलेक्ट्रॉन के मिलने की संभावना कितनी है और इसको निकालते कैसे हैं, बता रखा है यहाँ पर। Total probability, radial probability distribution यह बताता है कि आर से आर प्लस डी आर के बीच में इलेक्ट्रॉन के मिलने की टोटल प्रोबेबिलिटी कितनी है। टोटल प्रोबेबिलिटी होती है प्रोबेबिलिटी डेंसिटी, जो कि आपने फॉर यूनिट वॉल्यूम लिख रखा है, इनटू वो वाला वॉल्यूम जहां पर आप इलेक्ट्रॉन देखना चाहते हो। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास ये, ये पूरा एटम है और मैं देखना चाहता हूं कि इसके चारों तरफ इस वाले रीजन में इलेक्ट्रॉन के मिलने की संभावना कितनी है।
ये मेरे पास न्यूक्लियस है, मैं यहाँ पर इस रीजन के अंदर, इस, इस वाले शेडेड रीजन के अंदर देखना चाहता हूँ कि इलेक्ट्रॉन के मिलने की संभावना कितनी है। इस शेडेड रीजन में देखना चाहता हूँ। इस शेडेड रीजन का मुझे पहले वॉल्यूम निकालना पड़ेगा। यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक के डिस्टेंस तो आर है, और यहाँ से लेके यहाँ तक के डिस्टेंस है आर प्लस उससे थोड़ी सी ज्यादा डी आर। तो क्या काम करूँ, ये पहले बाहर वाले का वॉल्यूम निकाल लूँ four by three pi r cube से, और फिर ये अंदर वाले का वॉल्यूम निकाल लूँ और फिर दोनों को घटा दूँ। तो कैसे निकलेगा, बाहर वाले का हो जाएगा four by three pi r cube, लेकिन इसकी रेडियस कितनी लोगे, आर प्लस डी आर। ये लिख लिया मैंने यहाँ पर four by three r plus d r का क्यूब। अंदर वाले का वॉल्यूम कितना हो जाएगा फोर बाई थ्री, और रेडियस कितनी है आर, तो four by three pi r cube. Solve करेंगे तो ये आता है four pi r square d r. ये उस जगह का वॉल्यूम आ गया जहाँ पर मैं इलेक्ट्रॉन की प्रेजेंस देखना चाहता हूँ। मैं ये देखना चाहता हूँ कि इस जगह पर इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी कितनी है। तो इस रीजन में अगर मुझे इलेक्ट्रॉन के निकलने की प्रोबेबिलिटी देखनी हो, मिलने की प्रोबेबिलिटी देखनी हो, तो अब मैं टोटल प्रोबेबिलिटी कैसे निकालते थे, प्रोबेबिलिटी डेंसिटी जो कि आर स्क्वायर है, मेरे को उसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा उस जगह के वॉल्यूम से जिस जगह पर मुझे इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी देखनी है, मिलने की संभावना कितनी है। तो वो जगह का वॉल्यूम, उस शेल का वॉल्यूम मैं निकाल चुका हूं, वो है four pi r square d r. तो इसको मल्टीप्लाई करूँगा मैं रेडियल प्रोबेबिलिटी डेंसिटी से। ये रहा है यहाँ पर प्रोबेबिलिटी डेंसिटी, आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई करा, इसको शॉर्ट में लिख दिया मैंने ऐसे, this is called radial probability distribution function. अब यहाँ पर आते हैं कुछ ग्राफ्स। ये ग्राफ्स आप लोगों को याद रखने पड़ेंगे, मन लगा करके अच्छे से आपको उनको याद करना है। इन ग्राफ में क्या बताया जा रहा है मैं आपको ये बता देता हूँ। तीन प्रकार के ग्राफ पूछे जाते हैं, ये वाले और ये वाले। इसके बाद अपन लोग जे डबल ई एडवांस का सेक्शन देखेंगे, ये वाला, इसका बोर्ड के लोगों से कोई सरोकार इसका यहाँ पर नहीं है। क्या हो रहा है आइए देखते हैं। ये है आर वर्सेस आर के बीच में ग्राफ। पहले यहाँ नहीं, पहले इसको देख लेते हैं, इधर देखते हैं। ये है आर वर्सेस आर. आर क्या था? आर था radial part of wave function और आर के बीच में आर क्या है? Distance of the electron from the nucleus, ये वो है। वन एस का ग्राफ ऐसा आता है। ये Schrodinger इक्वेशन को सॉल्व करके बनाए गए हैं। आप इन ग्राफ की ड्राइंग नहीं सीखने जा रहे, आपको उन ग्राफ्स को याद रखना है कि ग्राफ बने कैसे हैं। तो जनाब इसका ग्राफ ऐसे आ रहा है, टू एस का ग्राफ ऐसा आ रहा है, थ्री एस का ग्राफ ऐसा आ रहा है, फोर एस का ग्राफ ऐसा आ रहा है। अब इंटरेस्टिंग चीज देखिए, मैंने आर का स्क्वायर कर दिया तो प्लस का स्क्वायर तो प्लस ही रहेगा, तो यहाँ तो ग्राफ में कोई चेंज नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पर जो माइनस वाला है उसका स्क्वायर जब होगा तो प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, तो नीचे वाला पार्ट ऊपर चला गया, ये रहा। इस जगह को बोलते हैं अपन लोग नोड, ये जगह नोड है, नोड। आर स्क्वायर क्या था, अभी यहाँ पीछे देखिए, आर स्क्वायर क्या था? आर स्क्वायर था रेडियल प्रोबेबिलिटी डेंसिटी।
इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी कितनी है। तो जिस जगह पर इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी शून्य हो जाए उसे क्या बोलते थे, नोड। और अभी अभी हम लोगों ने टू एस में एक रेडियल नोड देखा था, एक रेडियल नोड आया था टू एस के अंदर, थ्री एस के अंदर दो रेडियल नोड आए थे। ये रहा ग्राफ, इधर ये माइनस है, माइनस स्क्वायर करेंगे प्लस हो जाएगा ऊपर, ये तो प्लस था, ये एज इट इज रहेगा। कितने नोड आ रहे हैं यहाँ पर, दो नोड आ रहे हैं, ये भी नोड है, ये भी नोड है। अभी हमने देखा था थ्री एस में दो नोड थे, इधर देख लीजिए यहाँ पर कितने नोड आएंगे, तीन नोड आएंगे। स्क्वायर करा, माइनस वाला ऊपर चला गया, प्लस बन गया। अब ये जो ग्राफ है इसको देखिए आप, इस ग्राफ को अगर आप देखेंगे तो ये रेडियल प्रोबेबिलिटी डेंसिटी और ये है radial probability density, density distribution function है ये, है ना, रेडियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन है जो नीचे वाला है डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन, उसका ग्राफ है। इसका ग्राफ तो ये रहा। अब इधर देखिए यहाँ पर आप इस ग्राफ में आप अगर देखेंगे तो आपने इस आर स्क्वायर को किससे मल्टीप्लाई करना था, फोर पाई आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना था। इसका ग्राफ ऐसा आता है, ये जगह नोट की है, इधर ये जगह नोट की है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी जीरो हो रही है। इधर देखिए आप अगर देखेंगे पहली पीक ऊंची थी, फिर नीची, यहाँ नीची, आप देखेंगे यहाँ पर ऊंची फिर थोड़ी छोटी, ये छोटी पहले फिर और बड़ी, ऐसा क्यों हो रहा है? आप इधर देखिए पहले बड़ी फिर छोटी फिर छोटी, यहाँ उल्टा हो रहा है, छोटी फिर बड़ी फिर बड़ी, ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि आपने आर स्क्वायर को आर से मल्टीप्लाई कर दिया है। अब आप आर स्क्वायर को आर से मल्टीप्लाई कर दोगे और इस पॉइंट पर अगर आप देखोगे तो इस पॉइंट पर आर की वैल्यू जीरो है, आर की वैल्यू जीरो है तो इसलिए यहाँ पर प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग इलेक्ट्रॉन भी जीरो हो रहा है। आप समझ रहे हैं मेरी बात को? इस आर स्क्वायर को, इस आर स्क्वायर को ये आर से मल्टीप्लाई हो रहा है ना, four pi R square R से मल्टीप्लाई हो रहा है, और इस पॉइंट पर आर की वैल्यू कितनी है, जीरो, तो उस पॉइंट पर आर की वैल्यू जीरो है, इसलिए इस जगह पर प्रोबेबिलिटी की वैल्यू भी कितनी आ रही है, जीरो। आप देखिए ना, इस जगह पर जो ग्राफ आपका आ रहा है, मैं आपसे किस चीज की बात कर रहा हूं कि यहां पर जो वाली पीक छोटी, पहले बड़ी फिर छोटी हो रही है, ये देखो बड़ी फिर छोटी फिर छोटी, यहां उल्टा हो रहा है, छोटी फिर बड़ी फिर बड़ी फिर बड़ी, ये उल्टा क्यों हो रहा है? कारण ये है चूंकि इस चीज को हमने आर से मल्टीप्लाई कर दिया है और इस दिशा में जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे आर की वैल्यू बढ़ती चली जाएगी, इसलिए पीक्स की जो ऊंचाइयां हैं वो उस दिशा में आगे बढ़ते समय बढ़ती चली जाएंगी। सेम ये ग्राफ टू पी, थ्री डी और फोर एफ के आते हैं, इनको आपको याद ही रखना है, याद रखने के सिवा इसमें और कोई दूसरा चारा है नहीं। अब मैं सीधा यहां पर जे डबल ई एडवांस्ड पे कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं और आजकल तो आईआईटी की बड़ी पसंदीदा जगह बनी हुई है, वो क्या क्वेश्चन पूछते हैं फटाफट से पाँच सात मिनट उसे देख लीजिए। वेव फंक्शन दिखने में थोड़े डरावने से लगते हैं, उनको देख के डरिए मत, चूंकि आपको उनको याद नहीं करना है, उनसे अपना जो अपने मतलब का सवाल है वो निकालना है। तो अब आप देखें तो रेडियल पार्ट और एंगुलर पार्ट होता है, एंगुलर पार्ट के अंदर थीटा फाई जरूर रहता है। अब आप इसे देख के बताइए, जो वेव फंक्शन यहाँ पे लिख रखा है ये रेडियल वेव फंक्शन है कि एंगुलर? तो आप देखेंगे चूंकि इसके अंदर थीटा फाई वाला कोई टर्म ही नहीं है तो उसका मतलब ये रेडियल वेव फंक्शन है, ये रेडियल वेव फंक्शन है, इसके अंदर एंगुलर पार्ट है ही नहीं। अच्छा, एस सबशेल को अगर आप देखेंगे तो एस सबशेल के अंदर कभी भी एंगुलर पार्ट आएगा ही नहीं, क्योंकि एस सबशेल में किसी भी एंगल पर चले जाओ इलेक्ट्रॉन के मिलने की संभावना तो रहती ही है, शून्य तो कभी आती नहीं।
इसलिए कभी भी एस ऑर्बिटल का कोई भी व्यक्ति अगर वेव फंक्शन लिखेगा तो उसमें थीटा फाई टर्म कभी नहीं आएगी। इधर देखिए, आगे चलते हैं, इसे देखिए, ये भी रेडियल पार्ट है, इसके अंदर एंगुलर पार्ट है ही नहीं। इधर देखिए, इसके अंदर कॉस थीटा है, इसमें एंगुलर पार्ट है। करना कुछ नहीं है, घबराने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ वेव फंक्शन देख लीजिए आप। अब इधर देखिए, सवाल सॉल्व करते समय आपको क्या करना है, बस दो छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना और आपके बड़े से बड़े सवाल सॉल्व हो जाएंगे। पहली चीज, जो भी वेव फंक्शन लिखा हुआ रहेगा उस वेव फंक्शन में एक एक्सपोनेंशियल टर्म रहेगी जो इस प्रकार से लिखी होगी, और इस टर्म से आपको दो चीज पता चल जाएंगी, एक तो जेड और यहां से पता चल जाएगा कौन से शेल की बात हो रही है। दो इंफॉर्मेशन आपको मिलेंगी, एक जेड की और एक एन की। दूसरा जो साई होगा वो वन अपॉन ए जीरो की power three by two plus L होगा, जहां से आपको एल की वैल्यू पता चल जाएगी, यानी कि इलेक्ट्रॉन जो है वो किस सबशेल में है उसकी आपको यहां पर वैल्यू पता चलेगी। आइए देखते हैं, पहले हम जेड और एन निकालते हैं सबके जो हमें दिए गए थे, ठीक है। तो कहां से शुरू है, यहां से। तो आप अगर देखें तो e to the power minus Z R upon N A zero होता है। कंपेयर करा लीजिए, जेड की वैल्यू कितनी है वन और एन की वैल्यू कितनी है वन। इसका मतलब ये पहले की बात चल रही है, फर्स्ट शेल की बात हो रही है। यहाँ पर हाइड्रोजन एटम है और फर्स्ट शेल की बात हो रही है, इससे एच एटम है और फर्स्ट शेल की बात हो रही है। अच्छा, आगे ले चलता हूं आपको, इधर देखो, इसको देखो, यहां पर ये रहा, तो e to the power minus Z R upon two A zero होता है। तो उसका मतलब जेड की वैल्यू तो यहाँ पर वन है, चूंकि यहाँ पर कुछ है नहीं, इसका मतलब हाइड्रोजन एटम है, है तो हाइड्रोजन एटम के लिए लिखा गया है। और अगर एन की बात देखें तो सेकंड शेल की बात हो रही है, चूंकि यहाँ पर टू है। अगले वाले में देखिए, इसको देखिए यहाँ पर, तो जेड बराबर तो वन है, यानी कि हाइड्रोजन एटम की बात चल रही है। और अगर हम देखेंगे तो एन बराबर थ्री है, यानी कि थर्ड शेल की बात हो रही है। अच्छा, और क्या बताया था मैंने आपको, psi proportional to one upon A zero की power three by two plus L होता है। चलिए देखते हैं, साई प्रोपोर्शनल टू होता है one upon A zero three by two plus L. आओ देखते हैं, तो साई को देखेंगे तो सिर्फ इसके अलावा कोई और ए जीरो टर्म नहीं है यहाँ पर। तो psi proportional to one upon A zero, तो थ्री बाई टू, इसको तो प्लस जीरो लिखूंगा मैं यहाँ पर, चूंकि सिर्फ थ्री बाई टू है। यहीं से पता चल जा रहा है कि एल की वैल्यू कितनी है, जीरो, और एल की वैल्यू जीरो होने का मतलब ये कौन सा है, ये है यहाँ पर एस सब शेल, यानी कि बात चल रही है यहाँ पर फर्स्ट शेल था, एन तो हम निकाल ही चुके थे यहाँ से one, this is one S. ये वेव फंक्शन जो लिखा गया है वो वन एस के लिए लिखा गया है। आगे चलते देखो, इधर आते हैं, साई प्रोपोर्शनल टू क्या है, वन अपॉन ए जीरो की power three by two plus L. अब इस सेक्शन को आपको छोड़ना पड़ेगा, इस सेक्शन को आपको इसलिए छोड़ना पड़ेगा क्योंकि ये जो सेक्शन यहाँ पर है ये लीनियर इक्वेशन टाइप का है, इसका इसके साथ डायरेक्ट प्रोपोर्शनैलिटी का रिलेशन नहीं बैठेगा। तो साई प्रोपोर्शनल टू यहाँ पर भी वही आएगा ए जीरो, इसकी power three by two plus zero. अगर मैं इससे देखूँगा तो, तो यहाँ पर एल की वैल्यू कितनी आएगी, एल की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर जीरो। एल की वैल्यू जीरो आने का मतलब ये किसकी बात चल रही है, ये बात चल रही है यहाँ पर, ये इधर एन बराबर टू था, एल बराबर जीरो, ये टू एस की बात चल रही है। और देखते हैं, देखो अगले वाले को देखिए, तो आप अगर इसको देखेंगे तो साई प्रोपोर्शनल टू दिख रहा होगा आपको ए जीरो की पावर थ्री बाई टू और साथ में ये भी आ रहा है वन अपॉन ए जीरो। तो अगर मैं देखूँगा तो psi proportional to A zero, इसकी पावर हो जाएगी three by two plus one, और वन का मतलब यहाँ पर एल की वैल्यू आ गई वन, एल की वैल्यू वन का मतलब पी हो गया ये तो। तो आप अगर समझ रहे हो तो ये हो जाएगा अपने पास थ्री पी, ये थ्री पी की बात चल रही है। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? अब कई बार सवाल ये पूछ लेते हैं लोग, जैसे इसी में पूछ लेते हैं, जैसे यहाँ पर इस वाले केस में दिखाता हूं मैं आपको। मुझे उम्मीद है आपको इसको देख करके अपना एटम, कौन सा एटम है, कौन से शेल है, कौन से सबशेल, उसको पहचानना आ रहा होगा। ए जीरो को बोलते हैं बोहर रेडियस। बोहर रेडियस का मतलब होता है radius of first orbit in H atom. और क्लियर कर दूं, रेडियस का फॉर्मूला होता है point five two nine N square upon Z angstrom में। अगर एच एटम की बात करूंगा और फर्स्ट शेल की बात करूंगा तो ये रहा वन स्क्वायर अपॉन वन, तो सॉल्व करके आएगा पॉइंट फाइव टू नाइन आंगस्ट्रॉम। ये बोहर के फर्स्ट शेल की, हाइड्रोजन एटम के फर्स्ट शेल की रेडियस है, इसी को बोल रहे हैं ए जीरो। अब कई बार लोग पूछ लेते हैं, अ, at nodal point relation between R and R zero, ये पूछ लेते हैं, या at what distance nodal point will be observed, किस जगह पर नोडल पॉइंट मिलेगा ये पूछ लेते हैं। तो नोड के लिए आपको पता है probability of finding electron zero होना चाहिए, और प्रोबेबिलिटी कैसे आती थी, वेव फंक्शन को स्क्वायर करने से आती थी। तो यानी कि आपको साइन स्क्वायर बराबर जीरो करना पड़ेगा। अब देखो ये तो जीरो हो नहीं सकता, फाइनाइट वैल्यू है, ये भी जीरो नहीं हो सकता, जीरो सिर्फ यही हो सकता है two minus R upon A zero. और अगर आपको ऐसे भी समझ में नहीं आ रहा तो उस पूरे का स्क्वायर बराबर जीरो रख दीजिए। आप मेरी बात समझिए मैं क्या बोल रहा हूं, आप पूरा साइन स्क्वायर जीरो मतलब आप इस पूरे का स्क्वायर, इस पूरे कंप्लीट का स्क्वायर ये लीजिए, आप इस पूरे कंप्लीट का स्क्वायर इस पूरे कंप्लीट का स्क्वायर बराबर जीरो रख दीजिए। तो जैसे ही आप जीरो रखेंगे तो ये सब जीरो की तरफ जा जा करके अपने आप को जीरो कर देंगे, तो two minus R upon A zero बराबर जीरो, तो आर अपॉन ए जीरो बराबर आ गया टू और आर बराबर आ गया टू ए जीरो। तो आपसे पूछा था कितनी डिस्टेंस पर नोडल प्लेन आएगा, को नोडल पॉइंट आएगा, तो भैया इतनी डिस्टेंस पर आएगा two into point five two nine, multiply कर दीजिए तो इतने आस्ट्रॉम डिस्टेंस पर आपको नोडल पॉइंट मिलेगा। और भी फॉर्मेट हो सकते हैं इसके, यहाँ पर भी कर सकते हैं, इधर आ जाएगा आर बराबर six times of A zero. और भी बहुत सारे पॉइंट्स हो सकते हैं। फाइनली इसको देख लीजिए आप, इसको पहचानते हैं, देखो यहाँ से देखिए तो आपको दिख रहा होगा ये जेड बराबर एक और एन बराबर दिख रहा होगा आपको तीन इस जगह से, क्योंकि e to the power minus K Z R upon N A zero होता है। आ गया। अब इधर देख लीजिए, इसको देखिए तो साई प्रोपोर्शनल टू क्या जाएगा, वन अपॉन ए जीरो की पावर थ्री बाई टू और साथ में ए स्क्वायर और है जनाब, ए जीरो का स्क्वायर। तो आप अगर इसको देखेंगे तो साई प्रोपोर्शनल टू हो जाएगा ए जीरो की power three by two plus two हो जाएगा। एल की वैल्यू कितनी आ गई, टू, थ्री डी हो गया ये तीसरा शेल, तीसरा शेल और एल बराबर दो तो कितना आ गया, थ्री डी आ गया ये आपके सामने। थ्री डी की बात हो रही है। और क्लियर कर लेते हैं और आगे चलते हैं। देखो ये रहा क्वेश्चन, इसको भी ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। कोई आपसे पूछे कि बताओ कौन सा है, तो ये सिग्मा जो है आर अपॉन ए जीरो है, तो ई इक्वल टू हो जाएगा हमारे पास R upon three A zero. यहीं से पता चल रहा है एन बराबर तो तीन है और जेड बराबर कितना है, जेड बराबर एक है, हाइड्रोजन एटम है, तीसरा शेल है। और यहाँ से अगर आप देखेंगे अगेन तो आप करेंगे तो आपके पास आ जाएगा ये psi proportional to A zero की पावर थ्री बाई टू, यानी कि प्रोपोर्शनल टू ए जीरो की power three by two plus zero, L बराबर कितना आ गया यहाँ पर जीरो। इसका मतलब ये वन एस की बात चल रही है। तो यहाँ पर अलग-अलग प्रकार के क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। मैंने पूरी कोशिश की कि आप लोगों को श्रोडिंगर वेव इक्वेशन का जो फियर है उसे मैं हटा सकूं। मैंने इसमें सारे के सारे पक्षों को छुआ है, हालांकि ये कॉन्सेप्ट बहुत बड़ा है, बहुत डेप्थ में है, इस पर और भी बहुत सारे काम किया जा सकता है, लेकिन एक इलेवन ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए, एक जे डबल ई एस्पिरेंट के लिए, एक नीट एस्पिरेंट के लिए मेरे हिसाब से इतना काफ़ी है। मुझे उम्मीद है कि मैं आप लोगों का फियर कम करने में ज़रूर सफल रहा हूँगा। आप लोगों से अनुरोध है कि इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें अगर आपको ये उपयोगी लगती है तो। नमस्कार।